तो बच्चों स्टार्ट करते हैं हम लोग कि हैंस ओर्स्टेड ने जब अपनी प्रॉपर्टी के बारे में बताया, बराबर, ये जादुई प्रॉपर्टी के बारे में जब दुनिया को बताया, तो इस जालिम दुनिया ने हैंस ओर्स्टेड को ही सवालों के कटघरे में खड़ा कर दिया। ओके, और जिस तरह से आपकी अदालत में रजत शर्मा बहुत सारे सवाल करते हैं, उसी तरह से इन्हें भी बहुत सारे नए-नए सवालों का सामना करना पड़ा। अब वो क्वेश्चन क्या थे? तो क्वेश्चन से भाई ओर्स्टेड ये बताओ कि magnetic field around a straight current carrying conductor कैसा होगा, magnetic field around circular loop कैसा होगा, मैग्नेटिक फील्ड अराउंड सोलिनॉइड कैसा होगा, direction of magnetic field इन तीनों केसेस में कैसे होंगे, और क्या आप इस प्रॉपर्टी को कोई नाम सजेस्ट करोगे, और वो सजेस्ट करोगे तो वो क्या होगा, और क्या ये जो प्रोसेस है, बराबर, ये पूरा जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस को किन किन फैक्टर से इफेक्ट होता है, मतलब इफेक्ट, ये प्रोसेस को कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, क्या इसके बारे में आप कुछ बताओगे? तो हैंस ओर्स्टेड के बारे में जैसे हम जानते हैं, he was a man of strong determination. उन्होंने वन बाय वन, बराबर, वन बाय वन एक एक सवालों का क्वेश्चन, अ, आंसर्स उन्होंने फाइंड करना चालू किया। तो सबसे पहले हैंस ओर्स्टेड गए कहाँ पर, एक पुरानी किताब खोली और पुरानी किताब में उन्होंने देखा कि भाई जब मैग्नेट था जिसका पोल था नॉर्थ और साउथ, तो लोगों ने इसका डायरेक्शन कैसे फाइंड किया था या इसके फील्ड के बारे में कैसे पता किया था। सबसे पहले हैंस ओर्स्टेड ने ये पता किया। तो उन्हें मालूम पड़ा कि लो उन्होंने क्या किया था, एक कार्डबोर्ड लिया था, कार्डबोर्ड के नीचे मैग्नेट को रखा था और कार्डबोर्ड के ऊपर बहुत सारे छोटे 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 आयन्स के स्प्रिंकल्स, आयन के टुकड़े को स्प्रिंकल कर दिया था। अब उसके बाद क्या हुआ था, ये स्प्रिंकल अपने आप को ऐसे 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 अरेंज हो गए थे इस मैग्नेट की वजह से, ठीक है। और बहुत सारे पुराने साइंटिस्ट ने बताया था कि भाई ये स्टार्ट होता है नॉर्थ पोल से और एंड होता है साउथ पोल से, ये क्लोज्ड कंटिन्यूअस कर्व्स है that starts from north pole ends on south pole, start on from north pole ends on south pole. तो ये नॉर्थ से स्टार्ट होगा और इसे जाके साउथ में एंटर कर जाएगा। और ये क्या है, क्लोज कंटिन्यूअस कर्व्स। तो हैंस ओर्स्टेड ने यहीं से शुरुआत की, बोला ठीक है तो अब मुझे क्या पता करना है, मुझे पता करना है कि भाई अगर स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, ये स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है बराबर, जिसका नाम है ए बी, और इसके अंदर जो करंट बह रहा है वो ए टू बी बह रहा है, it is going from A to B. तो हैंस ओर्स्टेड ने क्या किया, यहाँ पर भी एक कार्डबोर्ड चिपका दिया ठीक है, इसको मैं थोड़ा अलग बना लेता हूँ आपको समझाने के लिए। तो ये हमने बना लिया सपोज कार्डबोर्ड, ये रहा हैंस ओर्स्टेड का वायर जो उन्होंने एक सेल से कनेक्ट कर दिया। ये है पॉइंट ए और ये है पॉइंट बी, बराबर। प्रॉपर्टी के हिसाब से आप जानते ही हो, current will flow from positive to negative, यानी करंट कहाँ से बह रहा है, ए टू बी बह रहा है। और उन्होंने ये वाले कार्डबोर्ड के ऊपर उन्होंने क्या कर दिया, बहुत सारे छोटे-छोटे आयंस के, ठीक है, आयंस के पार्टिकल्स को स्प्रिंकल कर दिया उसके ऊपर। फिर क्या देखा उन्होंने कि जैसे ही उन्होंने करंट को ऑन किया, स्विच को जैसे ही ऑन किया, ठीक है, कार्डबोर्ड पर जो आयन स्प्रिंकल्स थे ना, वो कुछ इस डायरेक्शन में अरेंज हो गए, एक एक पैटर्न बन गया। ठीक है, ये पैटर्न कैसा पैटर्न है? ये पैटर्न है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। ठीक है, तो यहाँ से ये बात कंफर्म हो गई कि जब भी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर होता है, स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर, चाहे वो वर्टिकल डायरेक्शन में हो या हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो या स्लांट डायरेक्शन में हो, किसी भी डायरेक्शन में हो, तो जब भी स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर होगा तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसा होगा, उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड होगा in the form of concentric circles. It will be in the form of concentric circle. तो क्या पहले सवाल का जवाब मिल गया? तो बताओ Oersted, magnetic field around straight current carrying conductor कैसा है? तो उन्होंने जवाब दिया भाई it is in concentric circle. अब कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स क्या होते हैं? तो ऐसे सर्कल जिनका सेंटर एक होता है, सेम सेंटर रेडियस अलग, सेंटर सेम रेडियस अलग, सेंटर सेम रेडियस अलग। अब ये सर्कल का सेंटर कहाँ पर था? तो सेंटर वायर पर था। ये जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बने उसका सेंटर कहाँ पर था? तो वो सेंटर वायर पर था। ठीक है, अब यहाँ से कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में मैं बता दूं आपको, फ्यू प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाननी है कि अगर यहाँ पर मैंने एक पॉइंट मार्क कर दिया ए, दिख रहा है, यहाँ पर मैंने पॉइंट मार्क कर दिया बी, और यहाँ पर मैंने पॉइंट मार्क कर दिया सी, और तीनों पोजीशन पर मैंने अगर कंपास को रखा तो देखूँगा डिफ्लेक्शन जो है ना सबसे ज़्यादा हो रहा है पॉइंट ए पर। जैसे बी पर जाऊँगा थोड़ा डिफ्लेक्शन कम हो जाएगा, और जैसे ही सी पर रखूँगा कंपास को डिफ्लेक्शन और भी कम होने लगेगा, डिफ्लेक्शन होगा लेकिन कम होते जाएगा। तो यहाँ से हैंस ओर्स्टेड ने और भी प्रॉपर्टी बताई हैंस ओर्स्टेड ने और भी प्रॉपर्टीज़ बताई इसके बारे में। उन्होंने कंफर्म किया कि मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रांग होता है कहाँ पर, जब पार्टिकल या जो बॉडी है वो वायर के नज़दीक हो, और जैसे जैसे आप वायर से दूर जाओगे मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ कम होगा। ठीक है, तो strength of magnetic field is inversely proportional to distance. As you go far away from the wire, from the current carrying conductor, the strength of the magnetic field will go on decreasing. ठीक है, ये हैंस ओर्स्टेड ने कंफर्म किया इसी एक्सपेरिमेंट से और उन्होंने बताया। फिर से सुन लो बराबर, इसको लिखना भी है। As you go far away from the current carrying conductor, what will happen to the strength of the magnetic field? The strength of the magnetic field will go keep on decreasing, it will keep on decreasing, वो कम होते जाएगा। ठीक है, अच्छा, और किसके ऊपर डिपेंड करेगा ये चीज़? तो वो डिपेंडेंस दूसरा किसके ऊपर डिपेंड करेगा? करंट के ऊपर। अगर ये मैंने बैटरी, ये जो दिख रहा है बैटरी, ये बढ़ा दिया, ये पाँच वोल्ट का है, इसको मैंने दस वोल्ट कर दिया, तो ये जो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स है वो और ज़्यादा क्लोज हो जाएंगे, और ज़्यादा नज़दीक हो जाएंगे। डिनोट ये करेगा कि जैसे ही ज़्यादा करंट बढ़ेगा वैसे ही फील्ड क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। तो फील्ड दो चीज़ के ऊपर डिपेंड करेगा। मैग्नेटिक फील्ड को हम बी से डिनोट करते हैं, बच्चा याद रखना, मैग्नेटिक फील्ड को हम बी से डिनोट करते हैं, तो it is directly proportional to current, current के स्ट्रेंथ को, और magnetic field is inversely proportional to distance from the wire, distance from the wire, याद रहे बच्चा। मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्टली किसको डिपेंड करेगा? करंट को। जितना ज़्यादा करंट उतना स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड, और जितना दूर जाओगे वायर से, from the current carrying conductor से, उतना वीक हो जाएगा क्या आपका मैग्नेटिक फील्ड। तो वो ये दो फैक्टर्स याद रखना, ये लिख के रख लो आप लोग। क्या लिखोगे? Magnetic field is directly proportional to strength of the current, बराबर। The stronger will be the current, the stronger will be the magnetic field, और magnetic field will be inversely proportional to distance. जितना दूर जाओगे आप करंट कैरिंग कंडक्टर से, उतना वीक होते जाएगा आपका, आपका मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, तो ये था स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मेशन। अच्छा, डायरेक्शन कैसा होगा वो डायरेक्शन पे मैं बाद में आता हूँ। ठीक है, वो हम लोग, अ, जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है और फोर्थ क्वेश्चन है उसमें आंसर दे देंगे। ठीक है, तो वन बाय वन, तो क्या चीज़ क्लियर हो गया? कैसा है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स, कैसा है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। मैग्नेटिक फील्ड किसके ऊपर डिपेंड करता है? B is proportional to current and B is inversely proportional to distance from the wire. तो ये तीन चीज़ पता चल गया हमको। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, जो सेकंड क्वेश्चन था।